सार्यानों प्यार परिसाशेकाल मैं डॉक्टरमर प्रीज सिंग कंसल्टेंट सर्जन बावा नर्सिंग होम बसे पताना तो फिर तो अडेनाल एक बारी रूबरू हो रहे हैं आज बड़ा ही एक कॉमन टॉपिक जिनों के आपा आम लेंग्विज दे विच पेट दा अलसर कैके जान दे हां उन्हों कवर करांगे क्यों लोकां दे विच बड़े मित हैं की है क्यों हो जन्द है की ट्रीट्मेंट है यह बिसिकली एक टॉपिक है गा जिड़ा के पेप्टिक अलसर दे नीचे है चीज डिसकस किती जानी चाहिए दी है क्योंकि है साथे दुनों किसम दे अलसर जिड़े नियों कवर हो जन्देने जिड़े मोस्ली पेट दे विच हुन्दे हां जिननों सी गैस्ट्रिक अलसर क अलसर के जो के डूडिनम दे विच हुन्दा है यह अलसर साड़े सारे इंटेस्टाइन दे विच वी हो सकते हां जिननों के ओस नाम दे नाल ही जाने जानदा है बटे एक चारा टॉपिक पेप्टिक अलसर डिजीज दे अंडर ही कवर होएगा मैं सर्जन दे बता और थोड जड़ा जड़ा प्रेप्टिक अलसर है जिदे विच के हर किसमते अलसर असी केरे ने भी आरे ने पेट दे तो के पेट एक बहुत वड़ा पंडोरा बॉक्स है जिदे विच सड़ी आंतडी लिवर पैंक्रियास केड़नी बड़ा कुछ आया जानदा है पर अपा अलसर चोटी आंतडी दे विच ही जड़ा पाया जानदा है सो अपा जड़ी अलसर डिजीज है बेसिकली आजकल एहे स्ट्रेस रिलेटिड बहुत ज़ादा हो गई है आसी पहलना पुराणा टाइम से गा जो किसे नो अलसर उंदा सी गा ता बड़ा रेर ही बंदे नो देखा जा है अलसर की है बिसिकली दा लिटरल मीनिंग एक जखम है गा जिड़ा के जिवे कोई किसे दे साटल लग दी है उत्ते निशान पैजन दा है उन्हों भी यसी अलसर ही केदन दे है पर उस किन दा अलसर होंदा है इसे तरह साटा अंदर म्यूकोजा होंदा है इंटेस्ट्राइन या आंतरी दा जदों ओदेते थोड़ा जा कोई साटल लग दी है जो के एकसेस एसिड नल बन दी है या पेशन दी कोई डाइट एसिड लग दी है जिस नाल के अंदर तजाब बहुत ज़्यादा बन जन दा है ओ फिर ओ से रियेते साटे चोटा जा खान दे हां उदे नाल भी ठीक हो जन दे हां जदो उसी खाने दा अहार ठीक कर दे ले हां पर जदों कोई बन दा या किसे किसम दी जो कोई डाइट ले रही है जो के मसाले बहुत ज़्यादा हन मिर्चा बहुत ज़्यादा हन ओ अलसर दुबारा चिड जान दा है फिर पेन ड़ी है, खाली पेट है इसा कुछ नहीं हूँ Preppotent अधर दा सो ट्रीटमेंट जड़ा है बिसीकली लूग की अजकल आप ही जड़ा जणों मैं DSR का रहे हूँ सो DSR का सुट जड़ा है बिसीकली अजकल उमस्ट सारी कंपनीयान नहीं हजारा कंपनी नहीं कड़ता हूज है पेशन्ट आप ही अपना केमिस को लो लेके खरीद के खाई जा रहे है वो दा सब तो बड़ा नुकसान है कि तोड़ा प्रॉपर अलसर जे है तो उपर डाइग्नोज नहीं हो पांदा क्योंकि पेशन्ट कहनदा जी मैं DSR खा लेना हाँ और मैं ठीक हो जानते हैं क्योंकि काउंटर ते नहीं इजी अवेलेबिल्टी होगी है हरे काउंटर ते जानता है जो कैमरेस नो आपने नालसा आपना DSR लगदा है उन्हों देदनता चाहिए हो कि हो जावी DSR होए सो एक बहुत गलत ट्रेंट बढ़ गया है DSR खांदा और मैंनों नहीं लगदा भी कोई भी इंसान जड़ा के DSR हों नहीं खा रहा सो DSR खांदे साठे नुकसान सब तो पहला नहीं कि साठी बिमारी मास्क हो जानती है असी अगे उन्हों डाइगनोस नहीं कर पांदे पेशिट आपने अब लह लेके खाई जानता हुंता है जे जैनूरली अलसर होएगा सड़े पेट देवी चो अल्डी मेटली फटेगा ही फटेगा जे असी उन्हों बिना प्रॉपर डाइगनोसिस तो गल्द ट्रीट्मेंट कहलो इन एडिकोट ट्रीट्मेंट कहलो या उस बारे ना पता उन करके डी एसर खा खाके अपां अगे चाओ दे रहां देगा सो गेस्टिक अल्सर जड़ा है कि मैं मैं पहलाज क्या बी क्या बी मैं सर्फ अधा सर्जिकल पार ही रवार करांगा क्योंक्य। सब तो बड़ा जिड़े की कॉंप्लिकेशन है वो दी पर्फॉरेशन है गिया क्योंके जड़ा मैं मिकूजा पहला भी क्या भी जड़ा माड़ा चिद जानदा सीगा जे हो ज़ादा डीप चला जाए तो साड़ी आंतडी नो हो पाड़ भी देंदा है जिस करके के साड़ा ख बारा रपियर करना पेंदा है तो यह हुंट डपेंड करता है किस किसमता किते अलसर से का ओधे कोडिंग लिही यह सजर्जरी टेक अप किती जड़ी है तो दोस्तों मेरा जी कैंड़ दा मतलब है गया भी कोई भी पेशेंट नो पेइन अब्डॉमें दे विच स्पेशली क कोई स्पाइसी फूड लेंड नाल कोई हैवी फूड लेंड नाल या मिड़ आफ नाइट कोई कदी पेन होए ता उनों कदी अग्नोर ना करो तो अड़ी अलसर दी पेन भी हो सकती है DSR एक जड़ी चीज है गी है वो बहुत गलत विलेबिल्टी कारण साड़े बिमारियां जड़ी आने वो प्रलॉंग हो चुकिया है ते साड़े कोल पेशेट के वरी बहुत स्वियर शौक दे विच आदे हैं तो बीपी भी नी लब रहा हूंदा पल्स भी नी लब रहा हूंदी फिर हिस्ट्री तो पता चल्दा है जी ता दो साल तो चार साल तो DSR रोज का रहे है और स्ट्रेस जर आज कल है गया हूद्छे नाल विसा डियद ससीत बाड़ी ते विच इस्ट बहुत बचांदा है क्योंके हरे एक बंदा स्ट्रेस अंटर आज कल जी रहे हैं जिस करके के अलसर दी जड़ी क्यालो फ्रिक्वेंसी है बिच बहुत ज़्यादा हो गया और जिते असी पेशेट मेनेदा समझ लो एवरेज असी दस तो बारा पेशेट देख रहे हैं सी प्रॉपर अलसर जिन्हों अपा कहन दे हैं वो हुन वद के अल्मोस सड़ा तरीबन सौ दे कोल चला गया है जो को एक बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है जिदे गेस्ट्रेंटावलेजिस्स सुनते ने होना कोलता येस तो जदा भी सड़े चाने हान क्योंकि उन्होंनों छोटी मोटी दवाई नाल कोई भी रि裂ीफ नहीं मिल रहे हैं तो दोस्तों यही कलार्मिंग सिचुएशन हों तो पहला पहला कोई अच्छे गेस्ट्रोंटोलोजिस्ट कोल कोई पेट दे माहर कोल जाके जरूर अपना प्रॉपर इन्वेस्टिकेशन कराओ जिदे विच के साधी एंडोस्कोपी भी होगी है ताके प्रॉपर डियाग्नोस होके प्रॉपर ताइम दे ट्रीटमेंट करा लो और अधी कॉंपलिकेशन तो बचे जावे तो प्लीज दोंट इग्नोर असिंपल पेइन अब्डॉम्में रिलेटिट तो दे मिल्स बिकॉस दिस कैन बी अलसर आलसो थैंक यू दोस्तों